फिल्म की शुरुआत में हम एक यंग एज लड़के को देखते हैं जो कि बहुत अच्छा फुटबॉल खिलाड़ी होता है। उसका नाम गोल्डन लेग होता है। वो इस टाइम पर भी एक मैच खेल रहा था। फिर वो गोल करने के लिए फुटबॉल पर एक किक मारता है, लेकिन उसका गोल नहीं हो पाता। गोल ना होने की वजह से वो उस मैच को हार जाता है, जिसके बाद वहां पर बैठी सारी पब्लिक नीचे उतरकर उसको मारने लगती है। वहीं पर उसके टीम का एक खिलाड़ी भी मौजूद होता है जो उसको पिटता हुआ देखकर हंस रहा था। फिर वो हंसता हंसता वहां से चला जाता है। उस लड़के का नाम हंक था। फिर स्टोरी बीस साल बाद शिफ्ट होती है। इस टाइम पर हंक अपने टीम का एक बहुत अच्छा कोच बन चुका था। फिर उसके पास में गोल्डन लेग आता है जिसकी एक टांग टूटी हुई थी। दरअसल 20 साल पहले जब वो मैच हार गया था तो लोगों ने मार मार कर उसकी टांग तोड़ दी थी। इसके बाद वो हंक के अंडर में काम करने लगा था, सिर्फ इस वजह से कि उसको ऐसा लगता था कि एक दिन हंक उसको टीम का कोच बना देगा। एंड आज वो हंक से मिलकर इसी बारे में डिस्कस करने लगता है, लेकिन हंक उसको टीम का कोच बनाने से साफ साफ मना कर देता है। ये सुनने के बाद गोल्डन लेग को गुस्सा आ जाता है, जिसके बाद वो हंक को ये बोलता है कि उसने आज से 20 साल पहले उसी के कहने पर उस मैच को हारा था। लेकिन हंक इस बात को सुनने के बाद साफ साफ कोच बनाने से उसको मना कर देता है और साथ में ये बोलता है कि आज तुम इस बात को अगर लोगों को बताओगे तो लोग इस बात पर यकीन नहीं करेंगे। दरअसल हंक गोल्डन लेग से हमेशा से जला करता था। वो हमेशा से ही लोगों की नजरों में ये साबित करने की कोशिश करता रहता था कि वो गोल्डन लेग से एक बहुत बेहतरीन खिलाड़ी है। एंड उसी ने ही पब्लिक के बीच में अपने आदमियों को भेजकर गोल्डन लेग की एक टांग तुड़वा दी थी और 20 साल तक उससे गुलामों की तरह काम करवाता रहा, सिर्फ ये झांसा देकर कि वो एक दिन उसको टीम का कोच बना देगा। फाइनली आज वो उसको टीम का कोच बनाने से साफ साफ मना कर देता है, जिसके बाद गोल्डन लेग उदास होकर वहां से चला जाता है। वो रास्ते में एक बिल्डिंग पर लगी टीवी में फुटबॉल का मैच देखने लगता है। तभी उसके पीछे से एक लड़के की आवाज आती है। लड़के का नाम स्टील लेग होता है, जो कि बहुत अच्छा कुंफू मास्टर था, लेकिन इस टाइम पर उसकी हालत बिल्कुल कबाड़ियों की तरह थी। उसने अपने साथ दो कबाड़े के बोरे रखे हुए थे, जिसके ऊपर वह बीच रोड में ही अपने कुंफू की प्रैक्टिस कर रहा था। फिर वो गोल्डन लेग को अपना एक कागज का टुकड़ा देता है जिसके अंदर उसका नंबर लिखा हुआ था। उसे देने के बाद वो गोल्डन लेग से कुंफू सीखने को कहता है, क्योंकि उसके पास पैसे कमाने के कोई और जरिए नहीं थे, इसी वजह से वो उसको कुंफू सिखाकर उससे कुछ पैसे लेना चाहता था। लेकिन गोल्डन लेग को इन सब में इंटरेस्ट नहीं था। वो एक बहुत अच्छा फुटबॉल खिलाड़ी था, जिसकी वजह से वो उसको कुंफू सीखने से मना कर देता है। एंड उसके बाद स्टील लेग उसको कुंफू सीखने के फायदे गिनवाने लगता है, जैसे कि वहां पर एक लड़की आ रही थी जिसका पैर एक केले के छिलके पर पड़ जाता है और वो गिर जाती है। स्टील लेग फिर गोल्डन लेग को ये बताता है कि अगर उस लड़की ने कुंफू सीखा होता तो वो गिरने से बच जाती। वहां पर वो गोल्डन लेग को इसी तरह के कुछ और उदाहरण देकर उससे कुंफू सीखने को कहता है, जिसके बाद गोल्डन लेग को गुस्सा आ जाता है और वो एक can P रहा था जिसके अंदर वो उसका नंबर डालकर उसकी तरफ गुस्से से फेंक देता है। लेकिन तभी स्टील लेग उस कैन पर इतनी जोर से किक मारता है कि वो हवा की रफ्तार से आसमान में चली जाती है। तभी वहां पर एक आदमी आता है जो स्टील लेग को उसका कचरा उठाकर वहां से जाने को कहता है, जिसके बाद स्टील लेग अपना कचरा उठाकर वहां से चला जाता है। इसके बाद वो एक कबाड़े की दुकान पर जाकर उन कचरों को बेच देता है, जिसके बदले उसे बहुत कम पैसे मिलते हैं। पैसे कम मिलने की वजह से वहां से वो एक बन की दुकान पर जाता है, जहां पर एक मुई नाम की लड़की बड़े ही इंटरेस्टिंग तरीके से बन बना रही थी।
लड़की का चेहरा बहुत ज्यादा खराब था, लेकिन वो भी एक बहुत अच्छी कुंफू मास्टर थी। उसकी कुंफू में एक्सपर्टीज उसके हाथों में थी, जैसे कि स्टील लेग की पैरों में थी उसी तरह से उसके हाथों में थी। स्टील लेग उसको बहुत पहले से जानता था और वो हमेशा उसको खुश करने के लिए उसकी तारीफ करता था एंड आज भी वो उसको खुश करने के लिए उसकी तारीफ करने लगता है और वहां पर रखे दो तीन बन को उठाकर खा लेता है। लेकिन जब वो पैसे मांगती है तो स्टील लेग अपने फटे पुराने जूते उसको दे देता है। लेकिन उसके बाद भी जब वो उससे पैसे मांगती है तो स्टील लेग उसको खुश करने के लिए गाना गाना शुरू कर देता है, जिसके बाद में वहां पर बैठे सभी लोग उसका सपोर्ट करने लगते हैं। लेकिन थोड़ी देर बाद वहां पर वहां की मालकिन आ जाती है, जिसके बाद वो मुई को सुनाने लगती है एंड मौका देखते ही स्टील लेग वहां से भाग जाता है।
स्टील लेग वहां से एक स्टील हेड नाम के आदमी के पास में जाता है जिसकी एक्सपर्टीज उसके सर में थी। स्टील लेग उससे मिलकर उसको ये बोलता है कि हम कुंफू को म्यूजिक के जरिए पूरी दुनिया में फैला सकते हैं, क्योंकि स्टील हेड अपने जमाने का गुरुकुल में एक बहुत अच्छा सिंगर था और इसी वजह से वो स्टील लेग की बात मान लेता है, जिसके बाद ये दोनों गाना गाना शुरू कर देते हैं। लेकिन तभी वहां पर कुछ लोग आ जाते हैं जिनको ये गाना बिल्कुल भी पसंद नहीं था, क्योंकि उन लोगों को ये गाना समझ में ही नहीं आया था, जिसके बाद वो स्टील लेग को मारने की कोशिश करने लगते हैं, लेकिन स्टील लेग उनको रोक लेता है, जिसके बाद वो लोग स्टील लेग को एक ग्राउंड में ले जाते हैं। फिर उसके बाद हम गोल्डन लेग को देखते हैं। गोल्डन लेग एक जगह पर टॉयलेट कर रहा था, तभी उसे बगल की एक दीवार के अंदर वही कैन बुरी तरह धसी हुई दिखाई देती है, जिस कैन को स्टील लेग ने उसी के सामने किक मारी थी। फिर वो जब उस कैन को निकालने की कोशिश करता है तो वह दीवार पूरी तरह टूटकर गिर जाती है, जिसकी दूसरी तरफ स्टील लेग उन लोगों से फाइट करने के लिए खड़ा था। स्टील लेग उन लोगों को यह बोलता है कि वो उनसे फाइट नहीं करना चाहता, बल्कि उनके साथ में फुटबॉल खेलना चाहता है, जिसके बाद उनमें से एक आदमी उसकी तरफ फुटबॉल फेंकता है। स्टील लेग फुटबॉल को इतनी जोर से किक मारता है कि फुटबॉल के साथ वो आदमी भी दूर जाकर गिरता है और थोड़ी ही देर में स्टील लेग फुटबॉल के जरिए उन सभी को ऐसा सबक सिखाता है, जिसके बाद वो वहां से भाग जाते हैं। एंड ये सारी चीजें गोल्डन लेग वहीं पर खड़े खड़े देख रहा था। फिर गोल्डन लेग स्टील लेग के पास में जाकर उसका पैर देखता है और उसको ये बोलता है कि ये पैर तो दिखने में नॉर्मल है। फिर उसके जवाब में स्टील लेग उसको ये बताता है कि ये पैर कोई नॉर्मल पैर नहीं है बल्कि स्टील लेग है। फिर गोल्डन लेग स्टील लेग को फुटबॉल खेलने को बोलता है। स्टील लेग तो रेडी हो जाता है, लेकिन फुटबॉल खेलने के लिए उनको टीम की जरूरत थी, जिसके बाद में स्टील लेग उसको अपने साथ में अपने बाकी के साथियों के पास में ले जाता है, जो कि बहुत अच्छे कुंफू मास्टर थे। स्टील लेग बारी बारी उन सभी से पर्सनली मिलकर फुटबॉल खेलने के लिए टीम मेंबर बनने को बोलता है, लेकिन वो सभी लोग उसको मना कर देते हैं क्योंकि वो सभी लोग कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में बिजी थे। फिर काफी हाथ पैर मारने के बाद में एक दिन स्टील लेग उदास होकर एक बिल्डिंग के छत पर बैठा था, तभी वहां पर उसके सारे साथी आ जाते हैं क्योंकि वो लोग कहीं ना कहीं एक दूसरे को मिस कर रहे थे। फुटबॉल का मैच खेलने के लिए वो सभी लोग इसलिए रेडी हो गए थे कि पहली चीज ये थी कि वो सभी लोग एक दूसरे को मिस कर रहे थे, दूसरी चीज ये थी कि वो सभी लोग अपने अपने काम से खुश नहीं थे और तीसरी चीज ये थी कि फुटबॉल का मैच जीतने के बाद में उन सभी लोगों को बहुत सारे पैसे मिलते, साथ ही साथ उनका कुंफू पूरी दुनिया में प्रमोट हो जाता। फिर उसके बाद में गोल्डन लेग उन सभी को फुटबॉल के रूल नियम समझाकर उनको ट्रेनिंग देना शुरू कर देता है। लेकिन थोड़ी ही देर बाद उसको ये रियलाइज होता है कि अगर इन लोगों को एक बेहतर टीम बनाना है तो उसके लिए इन लोगों का कंपटीशन एक दूसरी टीम से करवाना होगा, जिसके बाद वो उन लोगों को ग्राउंड में बुलाता है जिन लोगों को कुछ ही टाइम पहले स्टील लेग ने ग्राउंड में मारा था।
लेकिन वो लोग पहले से ही ये प्लान बनाकर आए थे कि वो लोग ट्रेनिंग के दौरान उन लोगों से चीटिंग करके बदला लेंगे। सेम वो लोग ऐसा ही करते हैं। वो लोग ट्रेनिंग के दौरान चीटिंग करके उन लोगों के ऊपर पर्सनली हमला करके उनको मारते हैं और उनकी बहुत ज़्यादा बेइज्जती करते हैं। लेकिन थोड़ी देर बाद जब स्टील लेग और उसके साथियों को गुस्सा आता है तो वो लोग अपना कुंफू का इस्तेमाल करके उन लोगों को दोबारा से सबक सिखाते हैं। एंड फिर फाइनली वो सभी लोग स्टील लेग से माफी मांगकर उसकी टीम में शामिल होने की बात कहते हैं। फिर उसके बाद हम हैंक को देखते हैं, वो अपनी टीम को अंडर वाटर ट्रेनिंग दे रहा था। फिर फाइनली वो दिन आ गया था जिस दिन गोल्डन लेग अपनी टीम को लेकर टूर्नामेंट के लिए रजिस्ट्रेशन कराने गया था। लेकिन वहीं पर हैंक भी आ जाता है जो इस टाइम पर वहां का चेयरमैन था। फिर वो उसकी टीम को देखकर हंसने लगता है, जिसके बाद वो उसकी रजिस्ट्रेशन की फीस खुद ही दे देता है। फिर उसके बाद हम स्टील लेग को देखते हैं। स्टील लेग मुई को अपने साथ एक मॉल में ले जाता है, जहां पर जाने के बाद मुई पूरी तरह हैरान हो जाती है, क्योंकि मुई ने अपनी पूरी लाइफ में पहली बार मॉल को अंदर से देखा था और इसीलिए वहां पर रखे कपड़ों को देखकर वो हैरान हो गई थी। वहां पर स्टील लेग उसको ये बताता है कि कल वो एक फुटबॉल का मैच खेलने वाला है, जिसके बाद वो फेमस हो जाएगा और फेमस होने की वजह से उसके पास बहुत सारे पैसे हो जाएंगे, जिसकी वजह से वो उसके लिए कुछ भी खरीद सकता है। एंड वहां पर वो मुई से उन जूतों का भी जिक्र करता है जिन जूतों को मुई ने पहले से बेहतर करके उसको दिया था। तभी वहां पर एक आदमी आ जाता है जो स्टील लेग से वहां पर सफाई करने को कहता है, क्योंकि स्टील लेग ने उससे ये डील की थी कि अगर वो मुई को मॉल के अंदर आने देगा तो बदले में वो मॉल की सफाई करेगा। फिर अगले दिन फाइनली स्टील लेग फुटबॉल का मैच खेलने जाता है और उसका पहला मैच फुटबॉल के एक बेहतरीन टीम से होता है। उस टीम का कैप्टन स्टील लेग और उसकी टीम को देखकर हंसने लगता है, लेकिन उसको ये नहीं पता था कि वो लोग कोई आम खिलाड़ी नहीं है बल्कि कुंफू मास्टर हैं। इसके बाद वो लोग कुंफू का इस्तेमाल करके देखते ही देखते उस मैच को जीत जाते हैं। इस मैच को जीतने के बाद वो लोग सच में बहुत ज़्यादा फेमस हो जाते हैं, जिसकी वजह से उन लोगों को बहुत सारे ब्रांड मिलते हैं और रातों रात स्टील लेग की पूरी लाइफ चेंज हो जाती है। फिर अगले दिन स्टील लेग अपने पुराने जूतों को फेंक कर मुई से मिलने उसके पास जाता है। मुई ने इस टाइम पर बहुत सारा मेकअप किया हुआ था, जिसकी वजह से वो पूरी तरह चेंज लग रही थी। मुई को ये गलतफहमी हो गई थी कि स्टील लेग उससे प्यार करता है। फिर मुई इस बारे में जब उससे बातें करती है तो स्टील लेग उसको साफ साफ मना करके उससे ये बोलता है कि वो उसे सिर्फ दोस्त मानता है। ये सुनने के बाद में मुई उदास हो जाती है, जिसके बाद वो वहां से चली जाती है। फिर अगले दिन दोबारा से उन लोगों का एक दूसरी टीम से मैच होता है और वो लोग इस मैच को भी जीत जाते हैं। इस मैच को जीतने के बाद अब उन लोगों को एक फाइनल मैच खेलना था और स्टील लेग ये चाहता था कि इस मैच को खेलता हुआ मुई भी देखे। फिर वो मुई को अपने साथ ले जाने के लिए मुई की दुकान पर जाता है और वहां पर उसको ये पता चलता है कि मुई को काम से निकाल दिया गया है। वहां की ओनर स्टील लेग को ये बताती है कि मुई बन बनाते बनाते चीनी की जगह नमक डाल दिया करती थी। उसके बाद स्टील लेग वहां पर गिरे एक बन को उठाकर खाता है, जिसको खाने के बाद उसको ये महसूस होता है कि मुई बन बनाते बनाते नमक नहीं डालती थी बल्कि उसके आंसू गिर जाया करते थे। फिर उसके बाद में स्टील लेग वहां से फाइनल मैच खेलने के लिए चला जाता है और आज उनका फाइनल मैच हैंक की टीम से होने वाला था।
फिर फाइनली मैच स्टार्ट होता है और हमेशा की तरह ये लोग कुंफू का इस्तेमाल करके उस मैच को भी जीतने की कोशिश करते हैं, लेकिन इस बार वो नाकामयाब हो जाते हैं क्योंकि हैंग ने अपनी टीम को एक स्पेशल तरह का ड्रग दे रखा था जिसकी वजह से उनके अंदर नॉर्मल लोगों से बहुत ज्यादा पावर थी एंड इन लोगों का कुंफू भी उन लोगों के सामने किसी काम का नहीं था। हैंक की टीम फुटबॉल को इतनी पावर से किक मार रही थी कि उस फुटबॉल को रोकना बिल्कुल ना के बराबर था। एंड फुटबॉल को रोकने की वजह से स्टील लेग की टीम का जो गोलकीपर होता है उसकी बहुत बुरी हालत हो जाती है और वह मैच से आउट हो जाता है। फिर उसकी जगह एक दूसरा गोलकीपर आता है, लेकिन थोड़ी देर बाद उसकी भी हालत खराब हो जाती है जिसकी वजह से वो भी टीम से निकल जाता है।
एंड
ऐसे ही करते करते गोल्डन लेग की टीम में सिर्फ सात लोग बचते हैं और उनके पास में कोई गोलकीपर भी नहीं था। फिर वो लोग उस मैच को हार मानकर खत्म करना चाहते थे, लेकिन तभी वहां पर मुई आ जाती है। एंड इस टाइम पर मुई अपने पूरे बाल कटवा चुकी थी क्योंकि स्टील लेग उसको हमेशा ये बोला करता था कि उसके चेहरे के ऊपर ये बाल अच्छे नहीं लगते। एंड फिर वो वहां पर उनकी टीम की तरफ से उनके लिए गोलकीपर बनने को तैयार होती है। ऑडियंस के बीच में बैठा हैंक मुई को देखकर हंसने लगता है क्योंकि उसको ऐसा लग रहा था कि जब इतने पावरफुल कुंफू मास्टर उसकी टीम को नहीं हरा पाए तो एक मामूली सी लड़की क्या हरा पाएगी। फिर फाइनली उनका दोबारा से मैच स्टार्ट होता है और हैंक की टीम का एक पावरफुल मेंबर गोल करने के लिए फुटबॉल को एक किक मारता है। एंड लोगों को ऐसा लग रहा था कि मुई उस फुटबॉल को नहीं रोक पाएगी, लेकिन मुई अपने पावर का इस्तेमाल करते हुए उस फुटबॉल को बड़े ही प्यार से रोक लेती है, जिसको देखने के बाद में स्टील लेग के साथ साथ वहां पर बैठे सभी लोग चौंक जाते हैं। एंड फिर उसके बाद मुई उस फुटबॉल को बहुत ही स्पीड से घुमाकर फेंक देती है। एंड फिर स्टील लेग अपनी पूरी पावर का इस्तेमाल करके फुटबॉल पर किक मारता है। उसने अपने पैरों में अपने पुराने जूतों को ही पहन रखा था जिसको मुई दोबारा यहाँ पर लेकर आई थी। एंड फिर उसके किक मारने के बाद वो फुटबॉल इतनी स्पीड से आगे बढ़ रही थी कि उसके सामने जो भी आ रहा था वो सबको इधर से उधर फेंक रही थी। एंड देखते ही देखते वो मैच का पूरा ग्राउंड ही तबाह हो जाता है। फिर फाइनली वो लोग इस मैच को जीत जाते हैं और उनके साथ साथ मुई भी फेमस हो जाती है। एंड जो स्टील लेग का सपना था कि उसका कुंफू पूरी दुनिया में फेमस हो जाए, इस मैच को जीतने के बाद उसका ये सपना पूरा हो जाता है। एंड यहाँ पर ये मूवी खत्म हो जाती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। मैं मिलूंगा आपको नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।